उम्शान्ते हमारा परीचे हमारी वानी है हम क्या बोलते कि स्टोन में बोलते हैं कौन से शब्दों का प्रयोग करते हैं उसे मालूम पढ़ता है उच्चारन से हमारे आच्रन का परीचे होता है हमारे विचारों का परीचे और साथ-साथ हम कौन से परिवार से है उसका परीचे जब यह शब्द, सम्मान, स्तुती, स्ने, श्रदाभाव से भरे हुए रहते है जिने हम कहते हैं आरती, श्लोक, मंत्र और तब देखते वातावरण कितना सकारात्म कुर्जा से बर जाता है और जब यही शब्द इसके विपरीथ होते है तो वातावरण कैसे बनता है और इसलिए शब्द संभाले बोलिये शब्द संभाले बोलिये शब्द के न हात न पैर शब्द संभाले बोलिये हमारे इस जबान में हड़ी नहीं लेकिन हड़ीयां तुड़वा सकती है इतनी ताकद है इन शब्दों में ये शब्त अगर आशावादी हो, शान्ती के रस में डुबेवे हो, उमंगुच्सा दिलाने वाले हो, सने से भरपूर हो, दूसरों का सम्मान बढ़ाने वाले, उनका मनोबल बढ़ाने वाले, सामने वाले का भायदूर करने वाले, उनको निर्भायबनाने वाले, दीरज देने वाले, अगर ऐसे शब्त हो तो, ऐसे शब्त दूसरों को स्वास्तय पुरदान करते हैं, उनके मन को शान्त कर देते हैं, जब उनका मन शान्त होता है, स्थीर होता है तो स्वाभावी सामने वाले का स्वास्त्य सुधरता जाता है और इसलिए हमारे शब्द बहुत बड़ा काम करते है दूसरों का स्वास्त्य सुधारने में तो क्यों नहीं? आज से हम एक बहुत अच्छा प्रण ले एक बहुत अच्छी प्रतिज्या करें आज सारा दिन हम जिनके भी साथ बात करेंगे जिनके भी साथ हम सम्मन संपरक में आएंगे मेरे शब्द मधूर होंगे सकारात्मक उर्जा से भरपूर होंगे उन्हें सही मार्ग दर्शन करने वाले होगे अगर ऐसे शब्द हम घर से शुरुवात करें तो ऐसे शब्द वर्क प्लेस पर हम अगर यूज करें तो हर लब्ज एक महकता हुआ गुलाब हो नाकी तलवार हो तो अगर ऐसे शब्द निकलते जाए तो क्या बन जाएंगे सब के लिए एंजल फरिष्टा तो आपके शब्द आज साड़ा दिन अनमोल मधुर रहे यही मंगल कामना अपी देख